हाँ 14 फरवरी 2019 को हुआ था। 14 फरवरी हमारे देश के लिए सबसे अशुभ दिन है बेटा। 14 फरवरी हमारे देश के लिए सबसे अशुभ दिन है। 14 फरवरी को ही हमारे वीर भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाई गई थी अंग्रेज़ों द्वारा। 14 फरवरी 2019 को ही हमारे पुलवामा अटैक हुआ था, जिसमें हमारे सीआरपीएफ के 40 जवान एक साथ शहीद हो गए थे। ये बहुत बुरी खबर थी और बहुत दुखद खबर थी। 14 फरवरी को आप वैलेंटाइन डे मनाते हो, गुलाब के फूल लेकर जाते हो, अच्छी अच्छी गिफ्ट लेकर जाते हो। यार, ऐसी चीज़ों को मत बनाया करो, ये अंग्रेज़ों की देन है मेरे भाई, ये अंग्रेज़ों की देन है वैलेंटाइन डे, ये सारी चीज़ें। मैं कभी नहीं मनाया, मैंने आज तक Valentine day, rose day, teddy day, beer day, भालू डे, हालू डे, हलवा डे मैंने आज तक नहीं मनाया। मैं दिवाली मनाता हूँ, मैं होली मनाता हूँ, मैं क्रिसमस मनाता हूँ, मैं ईद मनाता हूँ। ये होते मनाने के। मैं 26 जनवरी गणतंत्रता दिवस मनाता हूँ, मैं 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस मनाता हूँ। ये दिन होते हैं यार, ये दिन होते हैं। और हम क्या है, वैलेंटाइन डे मनाने चल दिए। 14 फरवरी को पुलवामा अटैक हुआ, 14 फरवरी को वीर भगत सिंह को फांसी की सजा सुनाई गई थी और हम वैलेंटाइन डे मनाते हैं। क्या मतलब है वैलेंटाइन डे मनाने का? मैं तो यार नई साल भी नहीं मनाता हूँ। नई साल क्या होती है, सब अंग्रेज़ों की देन है। हम बार बार अंग्रेज़ों की तरफ़ पहुँच जाते हैं। जो अंग्रेज़ों ने जो अंग्रेज़ों ने हमें सिखाया उसी को हम सीखते जा रहे हैं। अंग्रेज़ हमें उल्टी सीधा कल्चर सिखा रहे हैं और हमारा कल्चर एक्सेप्ट कर रहे हैं। देख रहे हो, अंग्रेज़ साड़ियाँ पहनते हैं, अंग्रेज़ टीका लगाते हैं। दूसरी बात, अंग्रेज़ ने तुलसी, तुलसी हमारा कितना पौराणिक पौधा है, तुलसी से कितनी दवाइयाँ बनती हैं, तुलसी से अंग्रेज़ दवाइयाँ बनाने और अंग्रेज़ों ने पेटेंट ले लिया, इंडिया आज तक पेटेंट नहीं ले पाया तुलसी का। तो ये बहुत बड़ी खबर है, याद रखना। अरे यार वैलेंटाइन डे, वैलेंटाइन डे मत बनाया करो। अगर आप गर्लफ्रेंड मेंटेन करते हो, अगर आपकी गर्लफ्रेंड है तो कोई दिक्कत नहीं है। पहले देखो, मैं आपको एक पढ़ाई का दो चीज बता रहा हूँ। आप, मुझे मालूम है ज्यादातर बच्चे आर्मी की तैयारी कर रहे हैं, एयरफोर्स नेवी की तैयारी कर रहे हैं। बेटा खूब खेलो, खूब काम करो, लेकिन अपने लिए डेली छह सात घंटे पढ़ाई के लिए निकालो, क्योंकि आप फिजिकल निकाल दोगे, आप सारी चीज कर दोगे, पर फेल हो जाओगे फिजिकल रिटन टेस्ट में। रिटन टेस्ट के लिए छह सात घंटे पढ़ो, और आपकी अगर गर्लफ्रेंड है तो कोई दिक्कत नहीं है। जब छह घंटे पढ़ो तो उसको फोन करके बोल दो कि फोन नहीं आ जाना चाहिए, नहीं तो हड्डी तोड़ दूँगा तेरी। छह घंटे तक किसी का फोन मत उठाओ, केवल पढ़ो मेहनत करके। यार एक बार लग जाओगे कितना बढ़िया जीवन होगा। सोचिए लेटर आएगा भारत सरकार की तरफ से कि आपको इतनी तारीख को इस, इस सेंटर पर रिपोर्ट करना है, कितनी बड़ी बात होगी यार। तो मैं कह रहा हूं मेहनत कीजिए, दबा के पढ़िए।
और अगर मान लो वैलेंटाइन डे मनाना भी है तो रोज डे रोज रोज का फूल, गुलाब का फूल, इतनी महँगी महँगी चीज़ देने की क्या ज़रूरत है? अपनी गर्लफ्रेंड को पपीता दो, सेब दो, केले दो, खाएगी तो कम से कम स्वास्थ्य तो बनेगा उसका। हमारी परंपरा भी चलती रहेगी। गिफ्ट में दे रहे उल्टी सीधी चीज़ें, गुलाब का फूल, अबे केले, फ्रूट, सेब, पपीता, ये सब चीज़ दीजिए, गर्लफ्रेंड एकदम खुश हो जाएगी, वाह। दलिया दो, दलिया खिलाओ, मोमोज बर्गर खिला रहे हो, चाउमीन खिला रहे हो, क्या हद है यार। चलिए कोई बात नहीं है, पढ़िए, मेहनत कीजिए, आगे बढ़िए। वो दिन सबसे खुशनसीब दिन होगा जिस दिन आपकी जॉब लगेगी, सच बता रहा हूँ यार। वो दिन सबसे खुशनसीब दिन होगा जिस दिन आपकी नौकरी लगेगी, और वो दिन आने वाला है। घबराने की ज़रूरत नहीं है, एक दिन आने वाला है। देखो भाई, सच बता रहा हूँ यार, जिस देखो तीन चार दिन होते हैं जिसमें सबसे ज़्यादा खुशी होती है। सबसे पहला होता है जिस दिन आपकी शादी होगी। जिस दिन शादी होगी उस दिन आप राजा होंगे। सुनिए, जिस दिन आपकी शादी होगी उस दिन आप राजा होंगे, दुनिया आपको देखेगी, आप खुशी से अरे वाह शादी हो रही है, घोड़े पर बैठ के जा रहे हो, तो याद रखना उस दिन सबसे खुशनसीब दिन होगा। दूसरा सबसे खुशनसीब दिन होगा जब आप बाप बनोगे, पापा बनोगे। लेकिन सबसे बड़ा खुशनसीब दिन होगा जिस दिन आपकी ज्वाइनिंग आएगी, सरकारी नौकरी लगेगी, जिस दिन आपकी जॉब लगेगी। जॉब वाला दिन सबसे खुशनसीब दिन होता है बेटा। जिस दिन भारत सरकार का लेटर आएगा ना आपके यहाँ, और उसमें लिखा होगा शपथ पत्र, मैं भारत का ये नागरिक अपने संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा से कार्य करूँगा और भारत के राष्ट्रपति के निर्देश अनुसार सभी कार्यों का निर्वहन करूँगा। और दूसरा उसमें लिखा होगा आपको इतनी तारीख को इतने बजे इस सेंटर पर रिपोर्टिंग करनी है। वो दिन इतना बड़ा होगा, आप नहीं आपके घर वालों की आँखों में भी आँसू होंगे। वो होता है असली शादी वादी तो ठीक है, खुशी का दिन है, लेकिन सबसे ज्यादा खुशी का दिन होता है जिस दिन आपकी जॉब लगेगी, सच बता रहा हूँ। तो मेहनत कीजिए, पढ़िए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए।